नमस्कार फ्रेंड्स, मैं विश्वनाथ और आपका स्वागत है मेरे चैनल Gurgaon Property Vlog में। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, क्योंकि इस चैनल के ऊपर ही हम गुड़गांव की सारी प्रॉपर्टीज़ की जो है अपना व्यू देते रहते हैं और जो भी है सारे डिटेल्स आपको बताते रहते हैं जो भी हमें पता है। तो आज हम बात करेंगे एक प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग जो है आपका एलान ग्रुप की प्रोजेक्ट है, सेक्टर सिक्सटी, सॉरी 84 गुड़गांव में है, द्वारका एक्सप्रेसवे के ऊपर सेक्टर 84 की जो लोकेशन है वो अगर आप देखेंगे जो, अ, जहाँ पे आईएसबीटी बन रहा है, अ, मतलब दिल्ली एनसीआर की सबसे बड़ी जो आईएसबीटी बन रही है, इवन एशिया की सबसे बड़ी जो आईएसबीटी बन रही है सेक्टर 84 में, तो जस्ट उसकी अपोजिट जो है इसकी प्रोजेक्ट है। तो इस प्रोजेक्ट की अगर हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं, इस प्रोजेक्ट की अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो है आपका, अ, हाई स्ट्रीट रिटेल मार्केट है विद पीवीआर है, सारे, अ, फैसिलिटीज़ के साथ है इसमें। और अगर इसके हम बात करेंगे थोड़ा सा इस प्रोजेक्ट के बारे में, तो इसके इस प्रोजेक्ट की जो एरिया है वो आपका 7 एकड़ के टोटल प्रोजेक्ट है और इसके ऊपर जो है टू एंड हाफ एकड़ जो है वो ग्रीन स्पेस ओपन स्पेस रखा हुआ है। इसमें टोटल जो है वो 14 लाख स्क्वायर फुट के आसपास इसमें आपका एरिया बन रहा है। 3 साइड ओपन प्लॉट है, एक तरह से आपका बिल्कुल एडजॉइनिंग है एक्सप्रेसवे के ऊपर है। तो कनेक्टिविटी की कोई इशू नहीं है, बहुत अच्छी कनेक्टिविटी है। और इस एरिया में तकरीबन तकरीबन जो है वो 50,000 के आसपास जो लोग हैं आज की डेट पे रह रहे हैं उस एरिया में, जहाँ पे आपको जो है न्यू गुड़गांव कहा जाता है। इसमें अगर हम बात करेंगे ग्राउंड फ्लोर के ऊपर जो है वो तकरीबन तकरीबन 1,75,000 स्क्वायर फुट के आसपास रिटेल बन रहा है। फर्स्ट फ्लोर पे अगर हम बात करेंगे तो 1,60,000 स्क्वायर फुट के आसपास का बन रहा है। एक तरह से हाई स्ट्रीट रिटेल मार्केट है ये। और इसमें अगर हम फर्स्ट फ्लोर की बात करेंगे तो फर्स्ट फ्लोर में भी वैसे ही 1,30,000 स्क्वायर फुट है। और सेकंड फ्लोर पे अगर हम बात करेंगे जो फूड कोर्ट है एक तरह से, मतलब food plaza, high end restaurant आएंगे उसमें, और वो उसकी जो एरिया है वो आपका one lakh five fifty thousand square foot की एरिया है उसमें। और इसमें थर्ड एंड फोर्थ फ्लोर पे जो है वो पीवीआर है, ऑब्वियस बात तो वो ऑलरेडी साइन हो चुकी है, उनके साथ एमओयू हो, हो रखी है। तो पीवीआर है उसमें, अ, 6 स्क्रीन्स पीवीआर है। उस एरिया में, अ, सबसे पहला प्रोजेक्ट यही है जो तकरीबन 50,000 तो एक तरह से लमसम प्राइस, उससे ज़्यादा ही लोग रह रहे हैं उस एरिया में। एकलौता पीवीआर जो है वो आपका एलान ग्रुप का पीवीआर है, उसमें 6 स्क्रीन आएगा उसमें। और लोकेशन वाइज टॉप लोकेशन है इसमें, इसमें जॉगिंग ट्रैक होंगे, इसमें आपका, अ, सब कुछ होंगे। अगर हम बात करेंगे इसमें ground first, second, third, fourth, fifth, six floor and six floor onward जो है इनकी, अ, अ, फुली फर्निश्ड एक तरह से है सर्विस अपार्टमेंट दे रहा है ये लोग। तो, अ, सर्विस मतलब एक तरह से बहुत ही अच्छी लोकेशन है अगर हम बात करेंगे तो इसकी। तो कनेक्टिविटी सबसे बड़ी यूएसपी है और सबसे बड़ा कमर्शियल जो है उस एरिया का एक तरह से एलान ग्रुप का ही है।
तो इसके ऊपर जो है आपको पता है कि इसकी जो पोजीशन है वो विद इन तीन से चार महीने में आने वाले हैं, मतलब 2002 की हम बात करेंगे ओसी अप्लाई है, ओसी बस किसी भी टाइम पे आ सकता है। इसके ऊपर हम अगर लीजिंग की बात करेंगे तो काफ़ी अच्छी लीजिंग हो सकती है। ऑलरेडी कई सारे ब्रांड जो है अपना लीज साइन कर चुका है। जैसे कि अगर हम पेंटालून की बात करेंगे तो पेंटालून ने तकरीबन टेन थाउजेंड स्क्वायर फुट के आसपास एरिया ऑलरेडी ले रखे वहाँ पे। और अगर हम सैलून की बात करेंगे तो लुक्स ने फिफ्थ फ्लोर के ऊपर तकरीबन छः से सात हज़ार स्क्वायर फुट के आसपास ऑलरेडी साइंड अप हो चुका है उनका। पीवीआर के साथ ऑलरेडी साइंड अप है, जब प्रोजेक्ट आया था तभी उनके पास साइंड अप हो गया था वहाँ पे। तो ब्रांड काफ़ी अच्छे ब्रांड आ रहा है और इस प्रोजेक्ट के ऊपर अच्छे ब्रांड आएंगे इसकी एक एश्योरिटी ये है क्योंकि ये प्रोजेक्ट जो है वो मेन द्वारका एक्सप्रेसवे के ऊपर है। एक तरफ थ्री साइड ओपन प्लॉट है ये, एक तरफ आपका जो है वो द्वारका एक्सप्रेसवे पे आ जा एक्सप्रेसवे आ जाता है, एक तरफ जो आपका मल्टी यूटिलिटी कॉरिडोर आ जाता है जो सेवेंटी फाइव मीटर की है, और पीछे की तरफ जो है वो ट्वेंटी फोर मीटर की है। तो थ्री साइड ओपन प्लॉट है और विजिबिलिटी फ्रंटेज बहुत है, विजिबिलिटी बहुत है। तो अच्छे ब्रांड ये चाहते हैं कोई भी कमर्शियल लेते वक्त कि इनकी जो विजिबिलिटी है वो सबको दिखे रोड से, ताकि लोग आए, फुटफॉल बढ़े, उनकी बिजनेस बढ़े, वो लॉन्ग टर्म वहाँ पे बिजनेस कर सके। तो ये एक टर्म है। और इसके ऊपर जो है अगर हम और थोड़ा सा बात करेंगे इसके ऊपर, इर्द गिर्द में वाटिका की टाउनशिप है, सिक्स सेवन हंड्रेड स्क्वायर एकड़ के आसपास के वाटिका की टाउनशिप है। जस्ट इसकी ऑपोजिट जो है वो आपका प्रोजेक्ट बन रहा है आपका जो किसुमी के नाम से, जो जापानीज़ कंपनी है आ, वो बना रहा है अपना वाटरफॉल रेजिडेंस के नाम से। जस्ट इसकी ऑपोजिट के अगर हम बात करेंगे तो कई सारे आ, उनका जो है रेजिडेंशियल और है। अगर मैं बात करूँ डीएलएफ उस एरिया में अपना लग्जरी अपार्टमेंट बना रहा है, एसएस ग्रुप बना रहा है, वाटिका सिक्स हंड्रेड स्क्वायर एकर्स के आसपास वो टाउनशिप बना रहा है। इसके अलावा डीएलएफ की गार्डन सिटी का आपने नाम सुना ही होगा, सात सौ से आठ सौ एकड़ के ऊपर उनकी गार्डन सिटी है जिसके ऊपर ऑलरेडी लोग रह रहे हैं। आज नहीं आठ नौ सालों से जो है उस एरिया में लोग रह रहे हैं। तो कमर्शियल की अगर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे वहाँ पे कोई बड़ा कमर्शियल अभी नहीं है, जो भी कमर्शियल वो छोटे छोटे कमर्शियल है। और ये कमर्शियल की एडवांटेज ये है क्योंकि ये टोटल जो है वो सात एकड़ की, मतलब सात एकड़ एक कमर्शियल प्रोजेक्ट में कम नहीं होता, खास करके रिटेल की अगर हम बात करेंगे तो बहुत बड़ा एरिया है एक तरह से अगर हम देखेंगे तो उस एरिया में। और रिटर्न अगर हम बात करेंगे तो काफ़ी अच्छी रिटर्न आएगी आपकी इन्वेस्टमेंट की, कोई इशू नहीं है। एलान ग्रुप जो है वो टॉप की ग्रुप है। अगर आपको पता होगा पहला एलान ग्रुप की जो प्रोजेक्ट आया तो वो मर्काडो आया था, जस्ट उस एन एच एट के ऊपर बैंग ऑन रोड के ऊपर ही है वो पोजीशन है ऑलरेडी। एंड then उसके ऊपर उसके बाद जो आया था एलान टाउन सेंटर, वो भी रेडी है सोना रोड के ऊपर। इनके सारे जो जो भी प्रोजेक्ट है वो मैक्सिमम प्रोजेक्ट जो है वो चौड़ी सड़क के ऊपर होता है। चाहे मैं मर्काडो ले लूँ, वो आपका एन एच एट के ऊपर है, बैंग ऑन एन एच एट के ऊपर। चाहे अब मैं एलान टाउन सेंटर ले लूँ, वो मेन सोना रोड के ऊपर है। सोना रोड आपको पता है कि एलिवेटेड रोड बन रही है जो टूवर्ड्स सोना की तरफ जाती है, तो बिल्कुल वो चौड़ी सड़क के ऊपर है। एंड then उसके बाद मैं अगर बात करूँ तो इधर की जो प्रोजेक्ट है आपका एलान एपिक, जो सिक्स सिक्सटी आपका सेवेंटी सेक्टर में है वैसे तो, और ये सेवेंटी सेक्टर जो है वो बिल्कुल साठ मीटर रोड के ऊपर, बिल्कुल मेन रोड से ही दिखती है इनकी शॉप्स वगैरह, ये मॉल वगैरह जो भी है। तो उसमें थोड़ा डिफरेंट कॉन्सेप्ट है, उसमें सारे वाटर बॉडी के साथ है, तो वो भी मेन रोड के ऊपर है। अगर हम बात करेंगे इनका जो elan Miracle है तो डेढ़ सौ मीटर रोड के ऊपर है ही, एक तरफ सेवेंटी फाइव मीटर, एक तरफ ट्वेंटी फोर मीटर रोड है। एंड then उसके बाद इनकी एक प्रोजेक्ट और आई थी यहाँ पे आपका निर्वाणा कंट्री के अंदर, वो भी चौबीस मीटर रोड के ऊपर है। उस प्रोजेक्ट की एक खासियत ये है कि वो निर्वाणा कंट्री के अंदर ही है, वो पैराडाइज के नाम से आया हुआ था, एलान पैराडाइज के नाम से। और एलान की सबसे हाई एंड जो प्रोजेक्ट है एक तरह से, क्योंकि उसका रेट काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि एरिया ऑलरेडी डेवलप है वहाँ पे निर्वाणा कंट्री में, आप लोगों को पता ही होगा। एंड then उसकी एक प्रोजेक्ट बाद एक प्रोजेक्ट और आया था उनका एलान जो है आपका एम्पायर के नाम से। एम्पायर जो है लोकेशन है वो sector 66 bang on 60 metre road के ऊपर है, जहाँ पे M three M golf street है, एम आर का मार्बेला का विला है, अब खास करके M three M golf street की अपोजिट है, और एम थ्री एम की जो एम आर की जो मार्बेला है उसकी मेन एंट्रेंस पे ही राइट साइड पे बेसिकली एम आर से लैंड लिया हुआ था उन्होंने, तो एम आर की ही प्रोजेक्ट पे ही मतलब उन्होंने लैंड लेके उन्होंने खुद डेवलप कर रहे हैं। वो छोटा प्रोजेक्ट है, थोड़ा दो एकड़ के आसपास की प्रोजेक्ट है। तो लोकेशन के बारे में अगर हम बात करेंगे, और टॉप लोकेशन होता है इन लोगों की जितने भी प्रोजेक्ट आता है, लोकेशन की तरफ कोई वो नहीं है, कोई डिले नहीं होती इनके प्रोजेक्ट पे, और इनके सारे प्रोजेक्ट पे जो है वो ऑलरेडी प्रीमियम पे चीज़ें बिकती है, तो कोई इशू नहीं है इस प्रोजेक्ट के ऊपर। अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसके ऊपर ऊपर अगर हम इन्वेस्टमेंट की बात करेंगे तो आज की डेट पे जो है वो तकरीबन चालीस पैंतालीस लाख से इनकी छोटे दुकान वो मिल जाती है आप लोगों को, आप बाई कर सकते हैं। पोजीशन बहुत जल्दी आने वाली है, आपका फटाफट रेंट पे भी चढ़ जाएगा ये चीज़ें। अगर हम रेंटल की बात करेंगे तो उस एरिया में रेंटल अप्रॉक्सीमेटली जो है वो हंड्रेड के इर्द गिर्द ही रहेगा आपका जो है। अगर आप मेन रोड फेसिंग जाएंगे तो उसके थोड़ा हाई रेट होगा। तो बहुत अच्छी लोकेशन होगी, बहुत सब कुछ होगा। सबसे बड़ी बात कि पीवीआर है वहाँ पे, तो उस एरिया के जितने भी सत्तर अस्सी हज़ार लोग रह रहे हैं वो सारे ही उस मॉल में आएंगे। नीचे फूड प्लाजा है, फूड कोर्ट है, आप फूड कोर्ट भी ले सकते हैं। तो वहाँ पे जो है सारी चीज़ें चल जाएगी एक तरह से। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ताकि आगे भी जो भी प्रोजेक्ट होगा इसके ऊपर हम आगे भी और भी बात कर सकते हैं। इसके ऊपर सारे जो भी प्रोजेक्ट होगा, सारे नॉलेज वगैरह जो भी है वो हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, नमस्कार।